हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका पेंशन के न्यूज़ में स्वागत है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि विधवा पेंशन की जो राशि है उसमें तीन गुना की वृद्धि आंकी गई है। पूरी खबर क्या है, जानकारी के साथ में हम आपको दिखाएंगे, आज आपके साथ में साझा करेंगे। वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहें। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि विधवा पेंशन की राशि तीन गुना बढ़ी। देखिए अब कितनी पेंशन मिलेगी विधवाओं को। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि विधवा पेंशन योजना में बदलाव केंद्र सरकार द्वारा दी जाने वाली विधवा पेंशन योजना में दिए जाएंगे बाईस सौ पचास रुपये। विधवा पेंशन योजना के लिए आवश्यक दस्तावेज जो विधवा पेंशन योजना का लाभ उठा सकते हैं। हमारे देश की सरकार द्वारा हर ज़रूरतमंद व्यक्ति के लिए कोई न कोई योजना शुरू की गई है ताकि हर व्यक्ति व्यक्ति अच्छा जीवन जी सके। और इसी तरह जिन महिलाओं के पति की मृत्यु हो जाती है उनका भी पति की मृत्यु के बाद जीवित रहना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। इसी के उपलक्ष्य में इसे देखते हुए सरकार की ओर से हर पात्र विधवा महिला को पेंशन योजना में पेंशन दी जाती है ताकि विधवा पेंशन के सहारे अच्छा जीवन जी सके और साथ ही अपने बच्चे की अच्छे से देखभाल कर सके। हमारे देश के हर राज्य में विधवा पेंशन योजना के तहत अलग-अलग राशि दी जाती है। विधवा पेंशन योजना के तहत नए अपडेट नए अपडेट दिए जाते हैं जिनके बारे में विस्तार से आप लोग जान सकते हैं। वे महिलाएं जिनके पति की मृत्यु हो जाती हैं वे विधवा पेंशन योजना का लाभ उठा सकती हैं। हमारे देश में लाखों ऐसी महिलाएं हैं जो अपने पति की मृत्यु के बाद ठीक से नहीं रह पाती हैं। ऐसे ही महिलाओं के लिए सरकार द्वारा विधवा पेंशन योजना शुरू की गई थी। विधवा पेंशन योजना 2022 शुरू की गई थी ताकि विधवा महिलाएं आसानी से अपने और अपने बच्चों की देखभाल कर सकें। यह राशि हरियाणवी जो हरियाणा की विधवा पेंशन योजना के तहत मिलेगी, तो हरियाणा में भी क्या लागू हो गया है, बाईस सौ पचास रुपये विधवाओं को पेंशन योजना के तहत उन्हें लाभ दिया जाएगा। हरियाणा राज्य में रहने वाली उन महिलाओं को दिया जाता है जिनके परिवार की वार्षिक आय जो है दो लाख रुपए से कम है। किसी भी महिला की अगर दो लाख रुपए से कम वार्षिक आय होती है तो उन्हें बाईस सौ पचास रुपये की आर्थिक सहायता राशि जो पेंशन है वो महिलाओं को दिया जाएगा। जो महिलाएं किसी भी विभाग में सरकारी नौकरी करती हैं या किसी अन्य योजना का लाभ ले रही हैं तो ऐसी महिलाओं को हरियाणा राज्य में विधवा पेंशन योजना का लाभ नहीं दिया जाता है। विधवा पेंशन योजना 2022 का लाभ केवल निराश्रित महिलाओं को ही दिया जाएगा।
एक बात और मैं आपको बता दूं कि अलग अलग राज्यों में अलग अलग पेंशन राशि जो तो उपलब्ध है। उसमें से हरियाणा और उत्तर प्रदेश के अलावा महाराष्ट्र में विधवा पेंशन योजना के तहत नौ सौ रुपये, राजस्थान में विधवा पेंशन योजना 2022 के तहत सात सौ पचास रुपये, दिल्ली में पच्चीस सौ रुपये, सबसे ज़्यादा दिल्ली में ही दिखाई दे रहे हैं कि दिल्ली में पच्चीस सौ रुपये है। और गुजरात पेंशन योजना के तहत 2022 में बारह सौ पचास रुपये है की राशि दी जाती है, जबकि उत्तराखंड में विधवा पेंशन योजना के तहत 2022 में विधवा महिलाओं को हर महीने बारह सौ रुपये की पेंशन राशि दी जाती है। विधवा पेंशन के लिए जो दस्तावेज है उस उसमें प्रति के जो उनके पति हैं उनकी मृत्यु का प्रमाण पत्र, महिला का आधार कार्ड, पासपोर्ट के आकार की जो तस्वीर, आयु प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, मोबाइल नंबर, बैंक खाता संबंधी जानकारी और पते का सबूत। विधवा पेंशन के लिए ऐसे करें आवेदन। यहाँ पे कुछ आवेदन की प्रक्रिया है, वो भी आप जान लें इस वीडियो में आए हैं तो। अगर आप विधवा पेंशन योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो इसके लिए आपको आधारिक जो वेबसाइट है S S P Y U P dot G O V dot in पर जाना होगा। इसके बाद महिला के नाम के साथ कई जानकारियाँ पूछी जाएंगी जिन्हें आपको भरना होगा। इसके बाद आवेदन पत्र जमा करें। विधवा पेंशन का लाभ लेने के लिए कम से कम 18 साल से 60 साल उम्र के आयु के बीच की विधवा होनी चाहिए जिन्हें यह मिलेगा। पुनर्विवाह करने वाली महिलाओं को इस विधवा पेंशन योजना का लाभ नहीं मिलेगा। आगे मैं आपको बता दूं कि विधवा पेंशन योजना गरीब और बेसहारा विधवाओं के लिए बनाई गई है। इस योजना के तहत ऐसी महिलाओं को सरकार द्वारा हर महीने पाँच सौ रुपये की आर्थिक सहायता दी जाती है। अगर आपकी जानकारी में कोई विधवा महिला जो इस योजना का लाभ लेना चाहती हो तो उसे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इस पेंशन के इस पेंशन के लिए कोई भी आसानी से आवेदन कर सकता है। इस विधवा पेंशन योजना में सभी विधवा महिलाएं आवेदन कर सकती हैं।